Hello guys welcome back to our new session तो आज का सेशन है हमारा 11.1 का थर्ड सम तो चलिए करते हैं थर्ड सम थर्ड सम क्या दे रखा है? The shape of a garden is rectangular in the middle and semi circular at the end as shown in the diagram find the area and the perimeter of this garden ये कह रहे हैं एक गार्डन की जो शेप है वो रेक्टेंगुलर है मिडल से और सेमी सर्कुलर है बाहर की साइड से। सेमी सर्कुलर का मतलब होता है अर्धवृत्त, ठीक है? जैसा कि फिगर में दिखाई दे रहा है हमें, ये फिगर हमारा, ठीक है? Find the area and perimeter of this garden इस गार्डन का हमें पैरामीटर और क्या निकालना है? एरिया निकालना है, ठीक है? तो चलिए देखते हैं क्या कुछ है इसमें। सबसे पहले हमें करना है फिगर ड्रॉ, ठीक है? फिगर ड्रॉ करेंगे पहले। थर्ड सम, ये है हमारे गार्डन की फिगर, ये, ठीक है। अब उसने ये बोला है कि यहाँ से लेके यहाँ तक इसकी लंबाई है ट्वेंटी और जो ये ब्रेथ है ये है सेवन मीटर, मीटर में ये है और ये, ठीक है। अब देखो, अगर हमें रेक्टेंगल की साइड चाहिए, ठीक है, तो ये आपको दिखाई दे रहा है, ये क्या है हमारा सर्कल है, सेमी सर्कल है, ठीक है। सेमी सर्कल है तो ये सेवन है, ये पूरी की पूरी सेवन है, और अगर इसको हाफ कर दें तो वो कितनी होगी, थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है। क्योंकि ये क्या है हमारी, ये डायमीटर है पूरी की पूरी। देखो अगर कोई सर्कल होता है, अगर उसके सेंटर से हम पूरी की पूरी ये लाइन मिला दें तो ये यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा का पूरा क्या होता है, ये डायमीटर होती है। और अगर हम हाफ करें ऐसे सेंटर से कहीं भी सर्कल तक मैच करें हम सेंटर से लेके, तो ये होती है हमारी रेडियस। और रेडियस में और डायमीटर में क्या फर्क होता है, radius is equal to half of diameter, ये चीजें इक्वल होती हैं, ठीक है। I think ये चीज सबको समझ में आ रही होगी। अगर रेडियस हमारी डायमीटर की हाफ होती है तो ये रेडियस है, यहाँ से यहाँ तक रेडियस है, मीन्स ये भी रेडियस है यहाँ से लेके यहाँ तक, और ये भी ऊपर वाली भी, ठीक है। तो हम इसको यहाँ से यहाँ तक वाले को 3.5 मान सकते हैं, ये भी क्या है हमारी 3.5 है, ठीक है। मतलब 3.5 यहाँ से गया, 3.5 यहाँ से गया, 7 कट गया इस 20 में से, तो जो अंदर की जो साइड है वो हमारी कितनी बच गई, 13 मीटर, ठीक है। बस इसमें यही चीज ध्यान रखने की है, ठीक है, और तो हर कोई बच्चा कर ही देगा। अब देखो <coughs> rectangular length of rectangle, short form में लिख रही हूं मैं, ठीक है, is equal to कितना आ गया, 13 मीटर। ब्रेथ ऑफ रेक्टेंगल कितनी आ गई, 7, क्योंकि ये तो पूरी की पूरी लेनी पड़ेगी ना, ये, ये तो है ब्रेथ, तो 7 लिखेंगे हम, 7 मीटर। अब एरिया ऑफ़ रेक्टेंगल क्या होता है? लेंथ मल्टीप्लाई ब्रेथ तो thirteen multiply by seven thirteen seven से कितना होता है? नाइनटी वन मीटर स्क्वेयर ठीक है? ये आ गया हमारा एरिया रेक्टेंगल का। ठीक है? लेकिन जो फ़ील्ड है, फ़ील्ड में तो ये सर्कल भी तो है, सर्कल का भी तो निकालना पड़ेगा। तो हाफ़ सर्कल ये है और हाफ़ सर्कल ये है। अगर हम इन दोनों को ऐड कर दे तो फुल सर्कल बन जाएगा। रेडियस तो सेम ही है, इसकी भी सेम है, इसकी भी सेम है। मतलब हम फुल सर्कल की निकाल लेते हैं। नहीं तो हाफ़ हाफ़ की निकालेंगे तो हाफ़ की निकालेंगे, फिर उसमें फिर दोबारा हमें उसको ऐड करना पड़ेगा। बात तो वही है, सेम है, कैसे भी कर लो, कान को चाहे ऐसे हाथ घुमा के इधर से पकड़ो या उधर से पकड़ो, कान पकड़ा तो कान ही है ना। तो सेम ऐसी बात यहाँ पे है। तो हम सर्कल का ही निकाल लेते हैं, एरिया ऑफ़ सर्कल। इसमें रेडियस लिखते हैं पहले। रेडियस ऑफ़ सर्कल क्या है? 3.5 मीटर, ठीक है। अब एरिया, ये आर है रेडियस, एरिया ऑफ़ सर्कल क्या होता है? पाई आर स्क्वायर. अब पाई आर स्क्वायर को कैसे सोल्व करते हैं? पाई की वैल्यू होती है हमेशा बाईस बटे सात, means twenty two by seven, multiply by R three point five था हमारा, फिर से थ्री पॉइंट फाइव, ठीक है। अब पॉइंट है, पॉइंट को अगर हटाते हैं तो नीचे क्या करते हैं, जितना भी पॉइंट के बाद नंबर होता है उतनी ज़ीरो लगा देते हैं वन के बाद, तो हमने टेन कर दिया क्योंकि वन नंबर है पॉइंट के बाद, ये कर दिया। अब इसको काट देते हैं, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फाइव टू जा टेन, टू से eleven, five seven sorry five से कटेगा, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, फाइव टू जा टेन। अब इलेवन के और सेवन की multiply seventy seven, seventy seven by two, इसको हम क्या लिख सकते हैं, thirty eight point five metre square, ठीक है। तो ये <clears throat> ये हमारा रेक्टेंगल का एरिया आया 91 और ये हमारा सर्कल का। अब हमें total area of field, area of field क्या करेंगे हम, सर्कल का भी एरिया और रेक्टेंगल का एरिया ऐड कर देंगे। तो रेक्टेंगल का एरिया था क्या, 91 plus 38.5 metre square. इन दोनों को अगर हम ऐड करेंगे तो क्या आएगा हमारा, एट और वन नाइन और नाइन और three twelve point five metre square. ये तो हो गया एरिया। अब हमने निकालना है पैरामीटर ऑफ़ रेक्टेंगल।
ये क्या होता है? Two into length plus breadth, ठीक है, यही होता है। अब टू इंटू लेंथ क्या थी हमारी, लेंथ थी इसकी थर्टीन और ब्रेथ थी सेवन, तो ये क्या आया हमारा ट्वेंटी हो गया। ट्वेंटी को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर्टी मीटर। अब पैरामीटर ऑफ सर्कल, क्योंकि इसका भी हम फुली निकाल लेते हैं, नहीं तो दूसरी बार ऐड करना पड़ेगा। तो ये क्या होता है? Two pi are. अब टू इंटू पाई की वैल्यू हमें पता है क्या होती है, twenty by seven multiply R की वैल्यू हमारी क्या है, थ्री पॉइंट फाइव। अब इस पॉइंट को हटाएँगे तो वही नीचे क्या कर देंगे हम, टेन लगा देंगे। सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, फाइव टू जा टेन, टू से इलेवन कट गया, ये क्या आया ट्वेंटी टू मीटर। अब पैरामीटर देखो, रेक्टेंगल का भी पैरामीटर आ गया हमारा और सर्कल का भी। अब टोटल पैरामीटर क्या हुआ, total perimeter forty plus twenty two is equals to sixty two metre. बस यही उसने निकालना था, बताया था कि भाई एरिया निकालो फील्ड का और इसका पैरामीटर निकालो, ठीक है। तो I think ये समझ में आ गया होगा आपको। अब हम चलते हैं नेक्स्ट सेकंड सम पे। तो अब है हमारा फोर्थ सम। फोर्थ सम में क्या बोला है, the flooring tiles has the shape of a parallelogram whose base is twenty four centimetre and corresponding height is 10 centimeter. How many such tiles are required to cover a floor of area this meter square? If required, you can split the tiles in whatever way you want to fill up the corners. ठीक है, तो इसमें क्या करेंगे हम देखते हैं। अब उसने मतलब कोई एरिया दे दिया है कि भाई कोई एरिया है। अब देखो पहले बना लेते हैं पैरेललोग्राम, ठीक है। अब पैरेललोग्राम में उसने बोला है जो बेस है वो है ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर और जो कोरस्पॉन्डिंग हाइट है, ठीक है, वो दे रखी है टेन सेंटीमीटर, ठीक है। ये टाइल का शेप है, ये क्या है हमारी टाइल, टाइल्स की शेप है, ठीक है। अब टाइल की शेप है तो पहले हम टाइल का एरिया निकाल लेते हैं। एरिया ऑफ टाइल क्या आया, ये क्योंकि पैरेललोग्राम है, ये कैसी है, पैरेललोग्राम शेप की है। अब पैरेललोग्राम का जो एरिया होता है वो क्या होता है, जैसा हमारा रेक्टेंगल का होता है लेंथ इनटू हाइट, क्योंकि इसमें हाइट ही होती है हमारी, ये हाइट या, उम, आप इसको ब्रेथ भी बोल सकते हो, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे, twenty four multiply by ten is equal to two four zero centimetre square, ठीक है। ये आ गया हमारा इसका एरिया, एक टाइल का एरिया है ये, ठीक है। अब उसने बोला है कि एरिया कितना है, जो फ्लोर का एरिया है, Area of floor.